जांघों का कालापन दूर करने का असरदार नुस्खा। जांघों का काला होना कोई गंभीर समस्या नहीं है, फिर जांघों का कालापन कैसे दूर करें यह बहुत से लोगों द्वारा इंटरनेट पर खोजा जाता है। अक्सर हमारे चेहरे की अपेक्षा हमारे शरीर के अन्य अंगों का रंग भिन्न होता है, लेकिन हम अपनी जांघों का कालापन दूर करने के विषय में नहीं सोचते हैं। जबकि जांघों का कालापन कई महिलाओं और पुरुषों के लिए शर्मिंदगी का कारण बनता है, विशेष रूप से यौन संबंध बनाने के दौरान जब हम बिना कपड़ों के होते हैं। इसके अलावा शॉर्ट ड्रेसेस पहनते समय भी बहुत सी महिलाओं को इस समस्या का सामना करना पड़ता है। लेकिन जांघों का कालापन दूर करने के घरेलू उपाय भी होते हैं। जांघों के आसपास वाली त्वचा दिन भर टाइट कपड़े पहनने और पसीने की वजह से कालापन का शिकार हो जाती है। आप जांघों का कालापन दूर करने के उपाय में कुछ प्राकृतिक उत्पादों का उपयोग कर सकते हैं। आज इस आर्टिकल में आप जांघों का कालापन दूर करने के घरेलू उपाय और नुस्खे संबंधी जानकारी प्राप्त करेगी। नींबू। आप अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए नींबू के रस और अन्य सौंदर्य उत्पादों का उपयोग करते हैं, लेकिन जांघों का कालापन दूर करने के घरेलू उपाय में भी नींबू का इस्तेमाल किया जा सकता है। नींबू में एक्सफोलिएटिंग गुण होते हैं जो त्वचा में मौजूद अशुद्धियों को दूर करने में सहायक होते हैं। इसके अलावा नींबू में ब्लीचिंग एजेंट भी होते हैं। आप अपनी आंतरिक जांघों का कालापन दूर करने के घरेलू नुस्खे में ताजे नींबू का प्रयोग करें। इसके लिए एक ताज़ा नींबू काटें और इसका रस निकाल लें। इस रस को अपनी जांघों में समान रूप से लगाएं और सूखने तक इंतजार करें। लगभग 20 मिनट के बाद गीले कपड़े से नींबू के रस को पोंछकर साफ कर लें। जिन लोगों की त्वचा शुष्क और संवेदनशील होती है वे नींबू के रस और पानी की बराबर मात्रा वाले मिश्रण का उपयोग कर सकते हैं। एलोवेरा का सेवन। एलोवेरा में त्वचा को गोरा बनाने और स्वस्थ रखने वाले गुण भरपूर मात्रा में होते हैं। नियमित रूप से उपयोग करने पर एलोवेरा जांघों के कालापन को हटाने में भी प्रभावी होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि एलोवेरा हाइपरपिगमेंटेशन को कम करता है। जांघों का कालापन हटाने के लिए आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप एलोवेरा की पत्तियों से एलोवेरा जेल निकालें और अपनी जांघों पर इसका लेप लगाएं। लेप लगाते हुए आप अपनी जांघों की मालिश भी कर सकते हैं जब तक कि यह त्वचा द्वारा पूरी तरह से अवशोषित न हो जाए। इसके बाद लगभग 10 से 15 मिनट के बाद आप अपनी जांघों को गर्म पानी से धो लें। नियमित रूप से दिन में दो से तीन बार इस विधि को दोहराने पर आपको कुछ ही दिनों में जांघों के कालेपन से छुटकारा मिल सकता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।